Hello friends, welcome back to the channel. स्वागत है आपका आपके फेवरेट चैनल IndoLogus में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं sixty eighth national film awards की घोषणा कर दी गई है उसके बारे में। यहाँ पर हम देखेंगे बेस्ट एक्टर का अवार्ड किन्हें मिला, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किन्हें मिला है, बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड किस फिल्म को मिला है, बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे मिला है। तो इस तरह के प्रश्न जो है आपके एग्जाम में पूछे आते हैं, तो उन सभी को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। लेक्चर कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं sixty eighth national film award जो है इसकी अनाउंसमेंट कब हुई है, 22 जुलाई 2022 को, ठीक है। एंड ये जो नेशनल Film Awards है, बात करें इसके इस्टेब्लिशमेंट की तो कब से दिया जा रहा है ये, तो 1954 से यह दिया जा रहा है, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट फैक्ट है। एंड देखो कोविड नाइन्टीन रिलेटेड इश्यूज़ के कारण जो है 2020 के भी कुछ फिल्मों को जो है यहाँ पर अवार्ड दिए गए हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। एंड बात करें मिनिस्ट्री की, तो किस मिनिस्ट्री के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है, तो इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग जो मिनिस्ट्री है हमारी, उसके द्वारा ये अवार्ड जो है दिया जाता है। एंड करेंट में हमारे मिनिस्टर कौन है इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग के, तो वो है अनुराग ठाकुर, याद रखिएगा। आगे देखते हैं, यहाँ पर बात करें हम पहले प्रश्न की, तो प्रश्न में पूछा जा रहा है अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता यानी बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला है। तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है दो लोगों को, एक तो है अजय देवगन एंड दूसरे हैं सूर्या। बात करें इनको किन मूवीज़ के लिए अवार्ड दिया गया है, पहले तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा option D, A and B both. Ajay Devgan को मिला है Tanhaji the unsung warrior movie के लिए एंड सूर्या को मिला है सुराराई पोत्रू मूवी के लिए, ठीक है। सुराराई पोत्रू मूवी इनकी है एंड अजय देवगन की मूवी है तानाजी the unsung warrior. इन दोनों को इन इनकी मूवीज़ के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। आगे हम बात करते हैं बेस्ट एक्ट्रेस की, तो वो देखो यहाँ पर है sixty eighth national film award में बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड जो है वह किन्हें मिला है, तो यह मिला है अपर्णा बाल मुरली को। अपर्णा बाल मुरली ने यहाँ पर सूर्या के साथ काम किया था इन्होंने सुराराई पोत्रू में, उसके लिए ही इन्हें जो है अवार्ड दिया गया है, तो आप याद रख सकते हो। आगे हम 2021 के भी अवार्ड को रिवाइज करेंगे तो वो भी आपको देखना है। पहले 2022 का देख लेते हैं। अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस फिल्म को जो है बेस्ट हिंदी फिल्म का पुरस्कार मिला है, तो बेस्ट हिंदी फिल्म का पुरस्कार मिला है तुलसीदास जूनियर को। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर सही उत्तर। इसमें संजय दत्त एंड जो ऋषि कपूर हैं उन्होंने काम किया है इसमें। बात करें इसके डायरेक्टर की, तो जो तुलसीदास जूनियर है यह मूवी डायरेक्ट की गई है मृदुल महेंद्र के द्वारा, याद रख सकते हो, इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं प्रश्न, निम्नलिखित में से किस राज्य को सर्वाधिक फिल्म अनुकूल फिल्म राज्य 2022 का पुरस्कार मिला है, यानी most film friendly film state कौन सा है 2022 का, तो वो है मध्य प्रदेश। ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद प्रश्न है स्टैटिक जीके से कि पहला राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किस वर्ष दिया गया था, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में दिया गया था। तो यह फिल्म जो है, फिल्म अवार्ड जो है यह कब से दिया जा रहा है, 1954 से दिया जा रहा है। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे हम देख लेते हैं लिस्ट एंड पहला जो है कहाँ पर आयोजित हुआ था नेशनल फिल्म अवार्ड, न्यू दिल्ली में आयोजित हुआ था 1954 में।
बात करें यहाँ पे लिस्ट देख लेते हैं। बेस्ट हिंदी फिल्म, ये देखो तीन फिल्में आपको जरूर याद रखनी है, best Hindi film, best feature film या फिर जो है बेस्ट नॉन फीचर फिल्म, इन तीनों को जरूर याद रखिए। बेस्ट हिंदी फिल्म मिला है तुलसीदास जूनियर को, बेस्ट फीचर फिल्म मिला है सुराराई पोतरू को, इसके डायरेक्टर हैं सुधा कोंगड़ा, याद रखिएगा। बेस्ट नॉन फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है टेस्टिमोनी ऑफ अन्ना, इस मूवी को याद रखिए। एंड बेस्ट एक्टर और बेस्ट एक्ट्रेस तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको जरूर याद रखने हैं। बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है सूर्या को सुराराई पोतरू मूवी के लिए एंड अजय देवगन को मिला है तानाजी मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है अपर्णा बाल मुरली को, सुराराई पोतरू मूवी ने मूवी में इन्होंने काम किया था। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड अवार्ड की बात करें तो ये मिला है सच्चिदानंदन के आर को, याद रखिएगा सच्चिदानंदन को मिला है। एंड बात करें किस मूवी के लिए मिला है तो अयप्पन कोशियुम जो है, ए के अयप्पन कोशियुम मूवी, इसके लिए दिया गया है बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड सच्चिदानंदन को। बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर की बात करें तो यह मिला राहुल देशपांडे को। बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड मिला है नन नाचम्मा को, याद रखिएगा नाचम्मा को यह अवार्ड दिया गया है किस मूवी के लिए, अयप्पनम कोशियुम। बेस्ट कोरियोग्राफी की बात करें तो यह मिला है संध्या राजू को एंड बेस्ट सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो मिला है अभिजात्रिक को। आगे देखते हैं कुछ और अवार्ड जो हैं आपको याद रखने हैं। हाँ, अगर आपसे ये पूछा जाए कि sixty eighth national film award 2022 में सबसे ज़्यादा अवार्ड किस मूवी को दिए गए मिला है तो वो मिला है सुराराई पोतरू को, याद रखिएगा पांच अवार्ड इस मूवी को मिले हैं। बात करें बेस्ट इन्वायरमेंट फिल्म तो यहाँ पे आप देख सकते हो माना अरु मानू को मिला है। मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट मैंने आपको बता दिया Madhya Pradesh. Best film on social issues की बात करें तो यह अवार्ड मिला है justice delayed but delivered and three sister, ये दोनों मूवीज़ को जो है best film on social issues के लिए दिया गया है बेस्ट अवार्ड, ठीक है। बात करें यहाँ पर हम 2021 का रिवाइज कर लेते हैं एक बार, तो 2021 में बात करें तो बेस्ट हिंदी फिल्म मिला था छिछोरे मूवी को, यह sixty seventh national film award की मैं बात कर रहा हूँ। बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड मिला था मराकर को, lion of the Arabian sea. Best non feature film का अवार्ड मिला था an engineer dream. Best actress का अवार्ड मिला था कंगना रनौत को, मणिकर्णिका एंड पंगा मूवी के लिए इन्हें दिया गया था। बेस्ट एक्टर पिछली बार भी दो लोगों को मिला था यहाँ पर, एक तो थे मनोज बाजपेयी जिनको जो है भोंसले मूवी के लिए दिया गया था एंड दूसरे थे धनुष जिन्हें जो है असुरन मूवी के लिए यह अवार्ड दिया गया था, तो याद रखिए। एंड एक्टर रजनीकांत को जो है यहाँ पर sixty seventh national film award में fifty first Dada Saheb Phalke award से सम्मानित किया गया था। ये प्रश्न जो है बार बार एग्जाम में रिपीट हो रहा है, आपको याद रखना है। Fifty first Dada Saheb Phalke award किसे मिला? रजनीकांत को, याद रखिएगा। एंड पहली बार ये अवार्ड कब गया था, दिया गया था नेशनल फिल्म अवार्ड 10 अक्टूबर 1954 में। आपके लिए एक प्रश्न है कि आप बताओगे मुझे कि दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो है पहली बार कब दिया गया था एंड पहली बार किस व्यक्ति को दिया गया था वो आप बताइए। पहली बार किस वर्ष में दिया गया था मतलब वो, एंड किस व्यक्ति को पहली बार उस अवार्ड से सम्मानित किया था ये आपको बताना है। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको जो है फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड किया जाता है। So thank you for watching video, thank you so much.